हेलो प्रेंट्स वेल्कम टू माई चैनल डीजलोग्स सबसे पहले आप सभी को दुर्गा पुजा की हारदिक सुपकाम नहीं जैसा कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं आज हम लोग इस वीडियो में इस पंप के बारे में डिस्कस करेंगे यानि कि आपको बताएंगे इस पंप को रिपेर कैसे करना है तो चलिए शुरू करते हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस रेड़ वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें और साथ ही इस बिल वाले आइकन को भी जरूर प्रेस कर दें और ऑप्संस में जाके नोटिफिकेशन में आल में क सबसे पहले हम लोग इसके रिटेनर को निकालेंगे रिटेनर को निकालने के बाद इसके प्लंजर गाइड को निकालेंगे यह इसका प्लंजर गाइड है इसके बाद हम लोग प्लंजर को निकालेंगे यह इसका spring plate है इसको निकाल लेते हैं इसके बाद plunger आसानी से निकल जाएगा यह plunger है जो कि खराब हो चुका है अब plunger को निकालने के बाद हम लोग plunger spring को निकालेंगे यह plunger spring अब barrel को निकालने के लिए हमें सबसे पहले locking screw को निकालना होगा तो चलिए locking screw को निकाल देते हैं यह locking screw को हमने निकाल दिये अब हम लोग control sleeve और spring seat को भी निकल देते हैं यह control sleeve है और नीचे spring seat है और यह हमारा control rod अब हम लोग delivery valve assembly को निकालेंगे उसके लिए हमें delivery valve holder को दीला करना होगा तो चलिए delivery valve holder को धीला करके निकाल देते हैं यह delivery valve holder है और इसके अंदर रहता है compression spring और यह delivery valve assembly और यह रहा delivery valve assembly और उसके नीचे बैरल है यह रहा बैरल और यह आखिर में pump housing इसके सारे parts जो है उनको हमने clean कर दिया है अब चलिए इसको assemble करते हैं यह है इसका plunger and barrel assembly और delivery valve assembly और यह जो आप white color में देख रहे हैं यह seal ring है यह delivery valve assembly के ऊपर लगता है तो चलिए इसको assemble करते हैं सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका जो barrel है वो pump housing में कैसे लगेगा बैरल का जो यह वाला portion है यह locking screw को side लगिया उसको लगाने के बाद locking screw को tight कर देंगे अब बैरल को लगाने के बाद हम लोग अब deliverable assembly को लगाएंगे जो कि बैरल के जस्ट उपर लगीगा इसके बाद हम लोग deliverable holder को लगाएंगे यह holder के अंदर compression spring को डालना है उसके बाद लगा देंगे अब हम लोग control rod और control sleep को लगाएंगे control rod को डालने के बाद control sleep को center करके लगा देना है मृ नच उसके करनान भाद नहा हम इदानगे पिरश भाय करदे alt अबि crown व rural bay झाल उसको सेंटर करके लगाने के बाद अब हम लोग प्लंजर को डालेंगे प्लंजर को डालने से पहले स्प्रिंग सीट को डालना है उसके बाद प्लंजर स्प्रिंग को अब हम लोग प्लंजर को डालेंगे अब प्लंजर के उपर लगेगा स्प्रिंग प्लेट इसको ऐसे लगाना है और ऐसे डाल देना इसके पर लगेगा प्लंजर गाइड अब प्लंजर गाइड के ऊपर लगेगा रीटीनर अब पंप जो है हमारा असेंबल हो चुका है चलिए अब डिलेवरी बल्ब होल्डर को जो है उसको टाइट कर देते हैं ध्यान रहे के दोस्तों डिलेवरी बल्ब होल्डर टाइट करने के बाद कंट्रोल रॉड जो है वो टाइट नहीं होना चाहिए वो मूब करना चाहिए तो अब हम लोग इसको टेस्ट कर लेती है सबसे पहले इसमें थोड़ा सा डीजल डाल देते हैं अब इसको ओन पोजीशन में रखके फायर करके देख लेते हैं यह देखे दोस्तों यह काम कर रहा है अब इसको अब पोजीशन में करके भी देख लेते अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ सेयर करें और अगर कोई भी डाउट हो तो नीचे कॉमेंट करना ना भूले